Hello friends, welcome to my channel. मेरा नाम है रत्नेश भट्ट और हम CorelDRAW की इस क्लास में जो अभी पढ़ रहे हैं वो है टूल बॉक्स। टूल बॉक्स की आज क्लास सेकंड है। फर्स्ट क्लास ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूँ। सेकंड क्लास में आप देखेंगे जो आज का हमारा टूल है वो है हमारा Crop Tool और दूसरा है हमारा Zoom Tool. Crop Tool के अंदर दोस्तों तीन टूल और भी हैं। पहला है नाइफ टूल, सेकंड है हमारा वर्चुअल सेगमेंट और थर्ड है शायद इरेजर टूल। और जो Zoom Tool है उसके अंदर एक टूल और है, वो है पेन टूल। तो दोस्तों जैसे ही Crop Tool है उसके अंदर तीन टूल और हैं। इनका दोस्तों CorelDRAW के अंदर ज़्यादा यूज़ मैंने आज तक किया नहीं है, फिर भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। आपको अपने हिसाब से अगर इसको यूज़ करके देखना हो तो आप देख सकते हैं। लेकिन जो मेन टूल आज का हमारा रहेगा वो है हमारा Zoom Tool. Zoom Tool में जो यहाँ पे टूल बॉक्स के अंदर आइकन दिया हुआ है उसके थ्रू मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मेन मेरा फोकस रहेगा Shortcut key के ऊपर। Shortcut कीज़ के थ्रू ही आपने Zoom Tool का यूज़ करना है। ये बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है आपके लिए, क्योंकि जब आप कोई डिज़ाइन बनाओगे तो डिज़ाइन बनाते टाइम पे आपको Zoom Tool का बहुत ज़्यादा यूज़ करना पड़ेगा। कभी आपको जूम इन Zoom out करना पड़ेगा, किसी पर्टिकुलर शेप को जूम करना पड़ेगा, सॉरी किसी पर्टिकुलर शेप को आपको जूम करके देखना पड़ेगा। तो इन चीज़ों के लिए आपको Zoom Tool के लिए Shortcut कीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो मेरा मेन फोकस आज Zoom Tool के ऊपर ज़्यादा रहेगा, ना कि Crop Tool के ऊपर। पढ़ाऊँगा लेकिन Zoom Tool ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। तो आइए देखते हैं आज की क्लास में हम क्या सीख रहे हैं नया। तो दोस्तों ये देखिए हमारा जो आज का टूल है ये फर्स्ट Crop Tool. इस Crop Tool के अंदर ऑलरेडी तीन टूल मैंने आपको बताए थे, knife, virtual segment, delete and eraser. तो इस Crop Tool का यूज़ इसके नाम से जैसे पता ही किसी भी चीज़ को क्रॉप करने के लिए ही काम आएगा। तो जैसे कि एक रेक्टेंगल टूल मैं लेता हूँ यहाँ पे, आपको पता है कैसे लेते हैं रेक्टेंगल टूल, मैं काफ़ी क्लास में बता चुका हूँ। इसकी थिकनेस थोड़ी सी मैंने बढ़ा दी, फिलहाल फाइव पॉइंट कर दी है। थिकनेस आउटलाइन पे वर्क कैसे करते हैं उसी क्लास में ऑलरेडी ला चुका हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर अब मैंने ये लिया Crop Tool. अब अगर मैं इस Crop Tool को सिलेक्ट करता हूँ इस ऑब्जेक्ट के लिए, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर जैसे सिलेक्ट करता हूँ, ये देखिए सिलेक्शन के अंदर जितना ही पोर्शन आया है ये इतने पोर्शन को रखेगा, बाकी सारे बाहर के पोर्शन को ये क्रॉप कर देगा। बाहर से मेरा मतलब है जो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो रखा है उस ऑब्जेक्ट का बाहरी किनारा सारा का सारा ये डिलीट कर देगा, क्रॉप कर देगा यानी कि। और मैंने सेलेक्ट करके सिर्फ एंटर प्रेस करना है। ये देखिए इसने ऑब्जेक्ट को उतने पोर्शन पे क्रॉप कर दिया जितने मैंने सिलेक्शन लिया हुआ था। तो ये होता है Crop Tool का काम। ये किसी ऑब्जेक्ट को यानी कि किसी भी वेक्टर शेप को या फिर कोई इमेज हो, जैसे कि मैं एक इमेज लेता हूँ, इमेज अगर इसमें लानी है तो उसका शॉर्टकट कमांड है, फाइल में जाइए आप, इंपोर्ट, Shortcut key कंट्रोल आई। मैंने अभी आपको मेन्यू बार नहीं पढ़ा रहा हूँ, पर धीरे धीरे किसी भी टूल के साथ अगर किसी मेन्यू बार का यूज़ हो रहा है तो आप देखते रहिएगा, याद करते रहिएगा उसे भी। तो ये इंपोर्ट यहाँ से क्लिक कर दिए या फिर कंट्रोल आई कीबोर्ड से प्रेस कर दीजिएगा। ये मैंने क्लिक किया, तो ये देखिए मेरे सिस्टम पे एक फोल्डर ऑलरेडी खुला पड़ा था जहाँ से लास्ट टाइम मैंने इंपोर्ट किया था। ये इमेजेस का है, मैंने एक इमेज ये ले ली और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे इंपोर्ट पे क्लिक किया। तो ये देखिए ऐसा आइकन आ गया, थोड़ा सा क्लिक करेंगे तो ये इमेज इसके अंदर प्लेस हो गई है। अब Crop Tool के लिए अगर मैं ये क्लिक करता हूँ और इस इमेज को देखो मैं बाहर से अंदर से भी सिलेक्ट कर सकता हूँ। इतना पोर्शन मुझे चाहिए था इस इमेज का, बाकी पोर्शन नहीं चाहिए था। तो मैंने जैसे एंटर प्रेस किया, इसने इमेज को उतना क्रॉप कर दिया है। अब इस इमेज क्रॉप करने का एक तरीका और है जो मैं अभी बताता हूँ, वो है इस शेप टूल के थ्रू भी। मैं दोबारा से एक इमेज ला रहा हूँ, सेम इमेज को मैं या कोई दूसरी इमेज को, जैसे ये देखिए सेम इमेज को मैं इंपोर्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे हल्का सा शिफ्ट दबा के मैं प्रोपोर्शन में से छोटा कर रहा हूँ ताकि आपको समझा सकूँ। अब देखिए एक क्रॉप होता है हमारा शेप टूल के थ्रू भी। क्लिक करा तो देखिए नोट्स आ गए हैं इसके। मैंने नोट्स को सिलेक्ट किया, सिलेक्शन लेना आपको पता है कैसे लेते हैं, और मैंने इसको शिफ्ट दबा के थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ ड्रैग किया तो देखिए इतना पोर्शन इमेज का कट गया। वैसे ही इधर से मैंने इसको इधर की तरफ ड्रैग किया तो ये कट गया, थोड़ा सा इधर से और थोड़ा सा बॉटम से। तो ये भी हमारा क्रॉप करने का एक तरीका है शेप टूल के थ्रू। लेकिन दोनों में फ़र्क ये है कि अगर मैं इस इमेज को वापस चाहता हूँ कि पूरी की पूरी इमेज जो जैसी एज it is मेरी थी पहले वापस आ जाए, तो ये अब वापस नहीं आने की, क्योंकि ये इमेज इतनी क्रॉप हो चुकी है। देखिए ब्लैंक इस एरिया आ रहा है, इमेज आगे नहीं आ रही है, हिडन इमेज नहीं आ रही है। लेकिन इस शेप टूल के थ्रू अगर मैं इसको क्रॉप करता हूँ तो इसने इमेज को काटा नहीं है, क्रॉप नहीं किया, इसने इमेज को हाइड कर दिया। ये देखिए आपकी इमेज एज it is वहाँ ही ऐसी की ऐसी है। तो ये क्रॉप करने का एक तरीका शेप टूल के थ्रू भी होता है। अधिकतर हम शेप टूल का यूज़ करते हैं क्योंकि कभी इमेज को कोई पार्ट हमें चाहिए होता है तो हम दोबारा इमेज को प्लेस करने के बजाय वहीं पे एडिट कर सकते हैं। Crop Tool में ये पॉसिबल नहीं होता, इसलिए मैं इस Crop Tool का यूज़ आपको जैसे कि मैं बता ही रहा था पहले नहीं करता हूँ। Crop Tool के अंदर दोस्तों एक टूल है नाइफ टूल, इसका भी यूज़ नहीं करता हूँ मैं, पर मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखिए फिर से एक बॉक्स लिया मैंने। अब नाइफ टूल पे अगर ये मैंने नाइफ टूल पे क्लिक करा, अब ये जैसी देखिए नाइफ का कर्सर मेरा नाइफ का शेप में हो गया है। अब जैसे ही इसको मैं इस लाइन के ऊपर लाता हूँ तो लाइन के ऊपर लाते ही ये देखिए नाइफ मेरा सीधे हो गया। पहले थोड़ा टेढ़ा सा था, अब थोड़ा सीधा हो गया है। तो ये सीधा इसलिए हुआ है क्योंकि इसने इस लाइन को सिलेक्ट कर लिया है, इसको लाइन मिल गई है। अब मैं एक क्लिक यहाँ पे करूँगा तो ये देखिए एक लाइन आ रही है, और दूसरा मैं क्लिक करूँगा इस लाइन के ऊपर। क्लिक करते ही इसने क्या करा, इसने इन दो ऑब्जेक्ट्स को अलग कर दिया। अलग क्यों करा? अलग इसलिए करा क्योंकि नाइफ टूल में मेरा ये वाला पार्ट सेलेक्ट हो रखा था, ऑटो क्लोज ऑन कट, यानी कि जैसे ही मैं इस शेप को इस लाइन के थ्रू, इस नाइफ के थ्रू काटूंगा, ये ऑलरेडी एक लाइन यहाँ पे क्रिएट कर देगा, यानी कि इस बॉक्स को जोड़ देगा अलग से, और यहाँ पे भी सेम एक लाइन क्रिएट करके इस बॉक्स को भी जोड़ देगा और साथ में अलग भी कर देगा। अगर ये मैं ऐसा नहीं करना चाहता था तो मुझे इस नाइफ टूल का ही ये वाला पार्ट अगर क्लिक करता मैं keep as an one object, इसको भी सिलेक्ट कर लेता अगर मैं, तो ये देखिए इस लाइन के थ्रू मैंने इसको करा तो इसने इसको काट तो दिया है, लेकिन इसने इसको एक ही इमेज बना के रखा हुआ है, एक ही ऑब्जेक्ट बना के रखा हुआ है। ये बीच में लाइन ऐड हो चुकी है, बल्कि ये देखिए ये बीच में लाइन ऐड हो गई है, लेकिन इसने इसको एक ही सिंगल ऑब्जेक्ट में रखा हुआ है, दो अलग अलग ऑब्जेक्ट में नहीं किया। तो इसलिए इस टूल का ज़्यादा दोस्तों मैं यूज़ नहीं करता हूँ, क्योंकि ये फालतू का टाइम वेस्ट है। इतनी देर में आप दूसरे तरीक़ों से भी फटाफट काम कर लोगे शेप टूल के थ्रू, या फिर आप दो अलग अलग बॉक्स बना सकते हो। जितनी देर मैं इसको कट करूँगा उतनी देर में तो एक बॉक्स मैंने ये लिया और दूसरा बॉक्स मैंने डुप्लीकेट करके यहाँ पे ले लिया। डुप्लीकेट कैसे करना है मैं बाद में बताऊँगा आपको भी। तो इसलिए नाइफ टूल का मैं ज़्यादा यूज़ करता नहीं हूँ, मतलब इस वाले पोर्शन का मैं यूज़ ही नहीं करता। इसमें जो मेरा मेन है इरेजर, इसका यूज़ करता हूँ। फिलहाल मैं आपको वर्चुअल सेगमेंट डिलीट बताता हूँ इसका यूज़ क्या है, एक बार ये भी देख लेते हैं। मान लीजिए मैंने एक ऑब्जेक्ट मेरा ये है और दूसरा ऑब्जेक्ट मेरा इसके ऊपर ओवरलैप कर रहा है, वेक्टर ऑब्जेक्ट ध्यान रखिएगा। दोनों को मैंने सेलेक्ट किया, वर्चुअल सेगमेंट पे गया मैं, और मैं जैसे एक लाइन इसके ऊपर ऐसे ड्रॉ करता हूँ, ये देखिए इसने लाइन को, इस लाइन को डिलीट कर दिया। इसको ड्रॉ करता हूँ, इसने इस लाइन को भी डिलीट, डिलीट कर दिया। तो ये ओवरलैपिंग ऑब्जेक्ट को डिलीट करने का काम होता है। आप यहाँ करोगे इसको भी डिलीट कर देगा ये, पर फिलहाल अगर मेरे को ओवरलैपिंग, ओवरलैपिंग ऑब्जेक्ट को डिलीट करना है तो ये इतने पोर्शन को सिलेक्ट करते इसको डिलीट कर देता है। तो यार ये कोई यूज़फुल टूल नहीं है मेरे हिसाब से, इसलिए आप इसको रहने दीजिए। बस बताना था आपको, सिखाना समझाना था, इसलिए मैंने आपको बता दिया। जेनुइनली यार मेन मेरा फोकस जैसे कि आपको मैंने बताया रखा है, आज का मेरा मेन Zoom Tool है। एनीवे इसके अंदर लास्ट टूल है इरेजर टूल। ये थोड़ा सा अच्छा टूल है क्योंकि जब देखिए इसके थ्रू अगर मैं किसी ऑब्जेक्ट को इरेज करना है तो ये देखिए, ओह सॉरी मैंने सेलेक्ट नहीं किया ऑब्जेक्ट को अपने अभी, इसलिए इसने इरेजर टूल ने एरर दे दिया। सेलेक्ट किया, इरेजर टूल क्लिक किया, ये देखिए ये पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को डिलीट कर रहा है। ये देखिए इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया, इसको भी डिलीट कर रहा है। तो ऑब्जेक्ट को इरेज करने का काम आता है। इसके अंदर एक चीज़ बढ़िया और भी है। मान लीजिए मेरा एक ये बॉक्स था, अब ऑलरेडी ये बॉक्स के चारों कॉर्नर एक दूसरे जुड़े हुए हैं, जॉइंट है ये सारा का सारा। तो अगर मैं इरेजर टूल लेता हूँ और बीच में से इसको ऐसे इरेज करता हूँ तो बीच में से इसे इरेज नहीं करेगा, ये इनके बीच में एक लाइन अपने आप ही ऐड कर देगा, क्योंकि सिंगल ऑब्जेक्ट है ये, ये अलग अलग ऑब्जेक्ट नहीं है इस टाइम पे, इसलिए एक नया पाथ इसने बीच में दोनों के क्रिएट कर दिया।
आप इसमें अभी भी फिल कर सकते हैं। और मैंने आपको बता रखा है ऑलरेडी पहले ही कि कोई ऑब्जेक्ट तभी फिल हो सकता है उसके अंदर कलर जब तक उसके जॉइंट जहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट से एंड पॉइंट जुड़ा ना हो। तो इसलिए इसने इसको अपने आप ही जोड़ दिया। तो इरेजर टूल का काम यही है। और इरेजर टूल का एक काम और भी है, वो मैं आपको बताता हूँ। फिर से हम फाइल में जाएंगे, इंपोर्ट करेंगे या फिर Shortcut key कंट्रोल आई। मैंने ये इमेज जैसे एप्पल का इसको इंपोर्ट किया यहाँ पर। तो इरेजर टूल का काम ये कि आपके एक ये बिटमैप इमेज को भी आपको ये इरेज कर देता है। ये देखिए, ये मैं रफली कर रहा हूँ, परफेक्शन नहीं आएगी कभी, पर ये इरेज हो गया है। पर ये बाहर का पोर्शन का जुड़ा हुआ है। आप चाहते हो इसको, ये देखिए मैंने आपको शेप टूल का यूज़ ना काफ़ी जगह शेप टूल का यूज़ अपने अपने टाइम में अलग अलग तरीके से यूज़ होता रहेगा इसका, इसलिए मैंने आपको बताया था बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी टूल है ये। ये देखिए ऐसे डिलीट कर सकते हैं या फिर एक Shortcut key है आपकी, इसको सिलेक्ट करके आप करेंगे कंट्रोल के, यानी कि ऑब्जेक्ट में जाके ब्रेक, ये फाइल का नाम आ रहा है अपार्ट, कंट्रोल के। कंट्रोल के करते ही ये बीच में क्योंकि ट्रांसपेरेंट हो गया था, डिलीट हो चुका था एरिया, इरेज कर चुका था, ये इमेज अलग हो गई, ये इमेज अलग हो गई है। लेकिन ये देखिए फिर से मैंने चारों को सारों को सिलेक्ट किया, ये भी क्रॉप करने के पार्ट ही एक तरीके से। ये देखिए मैं सिलेक्ट करा और जैसे ही इसको डिलीट करता हूँ ये पूरी की पूरी इमेज मेरी एज इट इज़ वापस आ गई है। तो ये एक तरह से इसने पाथ बना दिया था, उस पाथ के अंदर इस इमेज को इसने हाइड कर दिया, बाकी पाथ उसने, बाकी सारा एरिया इसने हाइड कर दिया। तो आप इसके अपने अकॉर्डिंग इस इमेज को अगर फिर थोड़ा सा, जैसे कि मैंने हल्का सा कर्व टूल बता रखा है शेप टूल के थ्रू टू कर्व करके इमेज को शेप में ला सकते हैं। तो बेटर ऑप्शन लेकिन ये कि इमेज कटआउट करने के लिए अगर आपको कटआउट करना तो आप एडोब फोटोशॉप का यूज़ करें, वो बेस्ट है। ये इसलिए मैंने आपको बता रहा हूँ क्योंकि कभी कई बार किसी डिज़ाइन बनाने के लिए आपको जल्दी से काम करना होता है, तो आप फोटोशॉप में ना जाने के बाद यहीं पे इरेजर टूल के थ्रू आप इसको इरेज कर सकते हैं। ये देखिए इरेज होने से दोस्तों ये वाइट पोर्शन जो आ रहा है, ये वाइट पोर्शन का मतलब ये है कि ये इतने इस इमेज को बीच में कट कर दिया, यानी कि इमेज बीच में कट हो चुकी है। अगर मैं कोई ऑब्जेक्ट इसके ऊपर, जैसे कि मैंने कलर डाला है और क्योंकि एप्पल के ऊपर इस टाइम पे ऑब्जेक्ट आ रहा है, तो मैं इसको राइट बटन क्लिक करूँगा, ऑर्डर, ऑर्डर में टू बैक ऑफ पेज, जैसे ही करा ये देखिए इस इमेज के पीछे चला गया है। तो ये देखिए ये ट्रांसपेरेंट होकर कट चुका है यहाँ से, तो इसके पीछे जो भी इमेज आएगी वो हमारे को शो हो जाएगी। तो ये इरेजर टूल का यूज़ होता है। तो खैर ये कोई ख़ास टूल नहीं था। मेन टूल का मेरा फोकस जो आ जाए Zoom Tool. Zoom Tool का देखिए दोस्तों, ये है बड़ी अच्छी चीज़। मान लीजिए मैंने एक बॉक्स लिया और इसके साइड में एक छोटा सा बॉक्स और लिया, ये है रेड, ये है येलो, ये है मेरा थोड़ा हल्का सा बड़ा ब्लू। ये सिर्फ मैं आपको ऑब्जेक्ट का Zoom Tool के रिगार्डिंग बताना है, इसलिए थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट कलर कर रहा हूँ, कोई डिज़ाइन बना के आपको नहीं बता रहा हूँ। अब देखिए Zoom Tool, इस पर क्लिक करते हैं अगर, इसकी Shortcut key है Z, कभी यूज़ नहीं करनी है, मैं रिकमेंड कर रहा हूँ आपको। क्लिक करा, क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए 92%, यानी कि मेरी स्क्रीन जो इस टाइम पे 92% पे वर्क कर रही है इस टाइम पे। एक प्लस का आइकन है, एक लेंस पे देखिए माइनस का आइकन है, Zoom out F3, ये अभी हाईलाइटेड नहीं है क्योंकि मैंने कोई भी ऑब्जेक्ट सेलेक्ट नहीं किया हुआ। एक ये है, आप देखिए zoom to all object F4, सब पढ़ाता हूँ मैं, zoom to page shift F4। तो पहले इस पर देखते हैं जूम इन। जूम इन करने के लिए इसका मतलब जैसे ही क्लिक करेंगे ये देखिए पेज जूम इन होता जा रहा है, लेकिन जूम इन तो हो रहा है, लेकिन मेरे को मान लीजिए अपने येलो वाले प्रोडक्ट को ही सिर्फ जूम इन करना था, लेकिन ये तो कंप्लीट पेज को जूम इन कर रहा है, तो मैं वापस Zoom out कर रहा हूँ। अब मैंने अपने येलो वाले प्रोडक्ट को सिलेक्ट किया, लेंस टूल लिया, प्लस, फिर भी देखिए ये सेंटर वाले पोर्शन को ही जूम इन कर रहा है, पूरे पेज को यानी कि जूम इन कर रहा है। तो इसका अब सही तरीका क्या है भाई, मुझे तो मेरा येलो वाला प्रोडक्ट देखना है, तो मैंने माइनस करा। तो अगर मेरे को अपना येलो वाला प्रोडक्ट देखना है तो आप अपने कीबोर्ड पे ध्यान रखिएगा, इस लेंस टूल को यानी कि मैग्नीफायर टूल को लाने का एक तरीका और है F2। F2 करते ही देखिए आपका कर्सर अपने आप ही लेंस टूल में चेंज हो गया और ये प्लस का आइकन आया हुआ है। <clears throat> तो मैं क्या करूँगा, सिर्फ सिलेक्शन लेना है मेरे को, इस येलो वाले पार्ट को अगर मुझे बड़ा करना है, ज़रूरी नहीं कि इसको सिलेक्ट करके रखूँ, मैं सिलेक्ट नहीं भी करा हुआ, मेरे पास F2 press किया, मुझको अपना येलो वाला पार्ट, येलो वाला पार्ट बड़ा करना है, तो माउस इसके पास लाऊंगा और सिर्फ इसकी सिलेक्शन इतनी लूँगा और ये देखिए येलो वाला पार्ट जूम हो गया और जूम होते ही लेंस भी अपने आप हट चुके हैं वहाँ से। फिर F2 press करता हूँ और इसको सिलेक्ट करता हूँ, ये देखिए जूम इन। इसी तरह अगर मुझे इसको Zoom out करना है तो मैं F3 use करूँगा, F3, ये देखिए F3 का मतलब ये है कि ये वापस एक वन बाय वन स्टेप इसको बैक जा रहा है, छोटा करने पे लगा हुआ है स्क्रीन को। तो ये शॉर्टकट तरीके हैं, आप इनको यूज़ कर लीजिएगा। F2 zoom in करने के लिए है, F3 zoom out करने के लिए है। F2 के थ्रू अगर आप लेंस लेते हो तो आप सिलेक्शन भी इसकी ले सकते हो ईजिली किसी पर्टिकुलर अपने ऑब्जेक्ट की। ये देखिए F2 press किया और जूम इन कर लो सिलेक्शन करके। एक तरीका तो था ये। दूसरा, अब मैं मान लो चाहता हूँ कि मुझे सिर्फ इस वाले ऑब्जेक्ट के ऊपर वर्क करना है, मैं चाहता हूँ सिर्फ इसी को जूम इन करूँ। अब मैं बार बार इसको जूम इन कितने एंगल पे जूम इन करना है मेरे को समझ नहीं है, बार बार इसे जूम इन करके इतना बड़ा कर रहा हूँ। मैं चाह रहा हूँ पेज में एक ही बार में ये बड़ा हो जाए, तो मुझे कुछ नहीं करना, सिर्फ शिफ्ट इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है और शिफ्ट F2 press करना है। F2 हमारा लेंस के लिए था, शिफ्ट F2 का मतलब हमारा हो गया कि जिस भी ऑब्जेक्ट को हमने सेलेक्ट किया होगा शिफ्ट F2 press करते ही सिर्फ वो ही पोर्शन हमारा जूम करके स्क्रीन के ऊपर पूरा आ जाएगा। ये देखिए, ये जैसे कि आ चुका है। अब इसमें एक चीज़ और भी है कि अगर इसके आसपास कोई और छोटा सा ऑब्जेक्ट होगा जो कि उसके रेंज में आ रहा है, उस दायरे में आ रहा है, तो ये उसको भी साथ में जूम इन कर लेगा, क्योंकि यार है तो उसके पास ही ना, एक ऑब्जेक्ट एक स्क्रीन के ऊपर जितना आ सकता है सिर्फ उतने जूम इन होगा। तो ये देखिए शिफ्ट, मैंने येलो वाला सेलेक्ट किया है और इसको शिफ्ट F2 कर रहा हूँ, तो देखिए उसने उसको तो सिलेक्ट जूम करके दिखाया ही है, लेकिन क्योंकि उसके बगल में एक छोटा सा रेड कलर का बॉक्स भी था तो वो भी साथ में उसको उतने एरिया में दिखाना ही पड़ा, क्योंकि वो पेज के ऊपर ही हमारा वो ऑब्जेक्ट है। तो शिफ्ट F2 का आपको पता लग गया और F3 से वापस हम इसे छोटा कर सकते हैं। अब मान लीजिए मैं बार बार F3 छोटा करना नहीं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ मैं पूरा पेज अपना एक बार में देख लूँ, तो उसके लिए Shortcut key है shift F4। Shift F4 press करते ही हम वापस अपने स्क्रीन के ऊपर, यानी कि पेज हमारा जो है पूरा Page view हमारे शो होता है। शिफ्ट F4 से हमें हमारा पूरा Page view शो होता है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। यहाँ पे भी ये देखिए क्लिक किया था तो ये shift F4 zoom to page वापस पेज पे आ जाता है, यहाँ पे भी क्लिक करके। तो आपको बार बार यहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं आपको बताया था शिफ्ट सॉरी F2 का यूज़ बार बार होता है, F2 F3 और shift F2 object select करके पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को बड़ा करता है। शिफ्ट F4 से हमारा पूरा Page view आता है, चाहे हम कितने कहीं पर भी हों, कितने ही जूम वाले पोर्शन पे हो, शिफ्ट F4 press करते ही वापस हम Page view पे आ जाएंगे। एक होता है दोस्तों हमारा, या फिर हमने आ, आ, या फिर हमारा दोस्तों ये पेज काफ़ी छोटा है, फिर भी हम अगर शिफ्ट F4 press करेंगे तो वापस ये Page view पे आ जाता है। माउस के थ्रू हम अगर क्या कहते हैं, ये हमारा सॉरी F2 हमने प्रेस किया हुआ है और माउस का हम राइट बटन प्रेस करते हैं तो भी ये वन बाय वन छोटा होता चलाता है। F2 right button click, F2 right button click, F2 right button click करते देखिए ये जो माउस का ये जो कर्सर है ये माइनस में आया हुआ है लेंस टूल हमारा, तो यानी कि राइट बटन करके हम इसको छोटा कर सकते हैं, लेकिन बार बार हमें F2 press करना होगा, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। तो मैं वापस शिफ्ट F4 कर रहा हूँ ताकि हम अपने वापस Page view में आ जाएं।
सिलेक्शन करके मैंने आपको बता दिया, कोई पर्टिकुलर को आपको अगर बड़ा करना है तो सिलेक्शन के थ्रू आप इसे कर सकते हैं। और दोस्तों एक की और है जो है हमारी F4। F4 का यूज़ ये है कि मान लीजिए मेरे पेज पे कई सारे प्रोडक्ट रखे हुए हैं या फिर ऑब्जेक्ट रखे हुए हैं, जैसे और या कुछ ऑब्जेक्ट मेरे पेज से बाहर हैं, इतने बाहर हैं, सॉरी इतने बाहर हैं और मैं इस पेज पे यहाँ पे काम कर रहा हूँ इस टाइम पे। अब मुझे पता ही नहीं कि मेरा ऑब्जेक्ट कोई बाहर भी पड़ा हुआ है, तो लेकिन जैसे ही मैं F4 press करता हूँ, F4 press करते ही ये देखिए इसने पूरे पेज में या पेज से बाहर जितने भी ऑब्जेक्ट थे सबको एक ही व्यू में लाके खड़ा कर दिया है। तो हमको पता लग जाएगा कि हमारा कोई ऑब्जेक्ट फालतू में बाहर पड़ा हुआ तो हम वापस उसको अंदर कर सकते हैं। दोस्तों हमारा जो आखिरी टूल है वो ये है आज का पेन टूल। इसकी Shortcut key है H। आप अपने कीबोर्ड से H press कर लीजिए या फिर यहाँ से क्लिक कर लीजिए। इसका यूज़ सिर्फ यही है कि हम पेज को लेफ़्ट राइट या टॉप बॉटम पकड़ के शिफ्ट कर सकते हैं, या फिर हमारा पेज के काफ़ी जूम लेवल पे हो रखा है और हमारा एक प्रोडक्ट मान लो यहाँ पर है और दूसरा प्रोडक्ट हमारा यहाँ पर है और ये काफ़ी जूम लेवल पर है, तो हमें सिर्फ H press करना है अपने कीबोर्ड से और इसको ऐसे पकड़ के ड्रैग करना, तो हम इधर वाले ऑब्जेक्ट के ऊपर काम करेंगे, यानी कि हमारा जूम लेवल हमारा सेम बना रहेगा उस टाइम पे और सिर्फ हम पेज को लेफ्ट राइट शिफ्ट करके ही उस ऑब्जेक्ट के ऊपर वर्क कर सकते हैं। या इसके ऊपर करना है इसके ऊपर कर सकते हैं, या इसके ऊपर करना है तो इसके ऊपर हमारा zoom level as it is वहीं के वहीं बना रहेगा। तो दोस्तों आपको आज की क्लास कैसी लगी, प्लीज़ यार इसे ज़रूर शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपको किस इस क्लास को लेके कोई भी क्वेरी है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझको ज़रूर अपनी क्वेरी रखें, मैं आपको ज़रूर उसका सोल्यूशन दूंगा। आज के लिए फिलहाल इतना था। Thank you so much, have a nice day, bye.